जैहिंद जैभारत दोस्तों यहाँ पर आप सबको बहुत ही आसानी से किलियर करने वाला हूँ यह समकुन सब्द का आखिर क्या मतलब है यहाँ पर हम आसानी से समझेंगे समकुन किसे कहते हैं समकुन क्या है तो भाई साथ यहां पर आप देख पा रहे हैं समकून ओके और समकून को इंग्लिस में right angle कहते हैं यहां तक आप सब को clear रहा होगा भाई साथ यहां पर आप ध्यान दीजिए यहां पर आसानी से आप सभी को दिखरा होगा कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को लंबवत काटती है तो समकुन बनता है और समकुन का मान 90 डिगरी का होता है यहां पर आप आसानी से ध्यान दिजिए कह रहा है कि जब दो रेखाएं यहां पर आप ध्यान दिजिए एक ये वाला रेखा और दूसरा ये वाला रेखा ये एक दूसरे को लंबवत काट रही है या नहीं काट रही है मतलब यह कि यह सिधा सिधी आप सब के सामने यह काट रहा है या नहीं काट रहा है तो आप देख पा रहे हैं कि यह ऐसे और ऐसे काट रहा है तो यहाँ पर यह जो आकरिती बना है न यह हमारा समकुन का है यहाँ प पर जो भी कौन बनेगा वो 90 डिगरी का बनेगा मतलब यहां पर जितने भी कौन बन रहे हैं वो 90 डिगरी के बन रहे हैं तो भाई साहब समकोन में आपको यही खियाल रखना है कि जब भी कौन बनेगा तो वो 90 डिगरी का होगा जो कौन 90 डिगरी का होगा वो कौन को हम बोले गाईज समकोन आपको आया के नहीं आया आपको आसानी से यही ख्याल रखना है कि 90 डिगरी का कौन बनेगा तो वो हमारा समकोन कहलाएगा ओके और समकोन कब बनेगा जब भाई शहाब सिधा सिधा यानि लंबवत काटती है न रेखा तो यहां पर जो भी आकरिती बना है यही आकरिती हमारा समकोन है ओके आसानी से आप सबको आ गया होगा यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं नयून कोन जिसे इंगलिस में कहते हैं acute angle भाई शाहब यहाँ पर आप गौर केजिए आप सबको clearly आपको परिभासा में दिख रहा हूँ कि वह कौन जिसका माप 90 डिगरी से कम हो उसे नयून कौन कहते है गाइस यहाँ पर आप ध्यान देजिए मैंने already बता रखा है कि यहाँ पर यह जो आकृति दिख रहा है यह कि कौन का है क्यों कि यहाँ पर जो भी कौन बनेगा वो 90 डिगरी का बनेगा तो भाई शाहब 90 डिगरी का कौन बनेगा इसका मतलब यह हमारा क्या है समकौन है अब यहाँ पर 90 डिगरी का कौन बनेगा तो समकौन और लेकिन गाइस 90 डिगरी से कम बनेगा यहाँ पर जो भी क इस तरह से था लेकिन यहां पर इस तरह से है इसका मतलब यहां पर जो आकरिती है यह 90 डिग्री से कम है और गाइज 90 डिग्री से जब कम होगा तो आपको ख्याल रखना है कि वह कोन क्या है नयून कोन होगा तो यहां पर यह अक्रिती में हमारा जो बना है यह 90 डिग्री से कम है तो गाईज 90 डिग्री से कम है इसका मतलब यह नयून कोन है यानि इंग्लिस में बात करें तो acute angle ठीक है तो यहां पर मैंने परिभासा में आसानी से लिख रहा है आप आसानी से समझ सकते हैं कि वह कौन जिसका माप 90 डिग्री से कम हो उसे नयून कौन कहते हैं जैसे आप एक्जामपर में ले सकते हैं यार 90 डिग्री से कम यानि आप इसके जगह पर 45 भी ले सकते हैं आप इसके जगह पर यार इस तरह से 60 भी ले सकते हैं 75 और 80 यह सब क्या है 90 डिगरी से कम है तो भाई साब 90 डिगरी से कम होंगे तो नयून कोन और 90 डिगरी होंगे तो आपको याद रखना है समकोन और आगे के वीडियो में रखिएगा क्योंकि आप जरा सा भी मिस कीजिएगा तो आपको बिलकुल नहीं आएगा गाईज आप सब यहाँ पर देख पा रहा है अधीक कोन ओके और गायज अधीक कोन को अवट्यूज एंगल कहते हैं यहां तक आप सब को पता ही होगा गाईज यहाँ पर आप सब देख पा रहें परिभासा में कि वह कौन जिसकी माप 90 डिग्री से अधीक हो गाईज 90 डिग्री से अधीक कहने का मतलब 90 से ज्यादा हो यानि 100 हो 150, 120, 130, 140 यह 90 से क्या है अधीक है और इसके बाद है तथा 180 डिग्री से कम हो 180 डिग्री से कम यानि 170, 160, 150, 140, 130, 120 यह सब होना चाहिए तो भाईज अब वह कौन जिसकी माप 90 डिग्री से ज्यादा हो और 180 डिग्री से कम हो उससे हम क्या कहते है अधीक कौन कहते है आपको बिल्कूल नहीं आया होगा यहाँ पर आप गौर किजिए यहाँ पर यह हमारा 90 डिग्री का कौन यहाँ पर बना रहा है तो यह हमारा क्या है सम कौन है यह आप सब को पता होगा यहां पर गौर कीजिए यह सीधे सीधे गया है यह सीधा है यानि यह क्या है 90 डिगरी का कोन बना रहा है यहां पर गौर कीजिए यह सीधा है तो 90 डिगरी का कोन बना रहा है तो यहां पर क्या यह सीधा है यहां पर आप गौर कीजिए यहां पर इस तरह से सीधा था तो यह क्या था 90 डिगरी का कौन बन रहा था लेकिन गाइज यह ऐसे है तो अब धिरे-धिरे बढ़ेगा तो यार 90 से ज्यादा होगा ही जी हाँ 90 से ज्यादा होगा मतलब यहां से गया ऐसे 90 सीधा आप खिच सकते हैं कोपी पर मैं आपको समझाने के लिए ऐसे खिच रहा हूँ तो यहां पर 90 होगया मान लेजिए अब भाई साब यहां पर 90 होगया तो यहां पर धिरे-धिरे बढ़ेगा तो इसका माप भी बढ़ेगा तो यहाँ पर आप देख सकती है माना कि यह हमारा 110 डिगरी का कौन है ठीक है तो यहाँ पर जो भी कौन बना यह हमारा क्या है अधीक कौन है भाई साब अधीक कौन इसलिए है क्योंकि यह 90 डिगरी से कितना है ज्यादा है है कि नहीं है भाई यह 90 degree से ज्यादा है और 180 degree से कम है है की नहीं है अगर है तो यह हमारा अधिक कों है ठेक है अब यहाँ पर जरा सा आगे और ग़ह किजिएगा यहाँ पर हमारा सीदे क्या था? 90 degree सीदे था 90 degree था और धिर धिर बढ़ गया तो इसका अभी माप बढ़ गया यानि ये मान लेते हैं कि हमारा 150 डिगरी का कौन बना रहा है तो यहाँ पर जो कौन है वो कितना ये कौन सा कौन है भाई सहाब ये हमारा अधीक कौन है काईज पहचानने का असान यही तरीका है कि 90 से ज्यादा है और 180 से क्या है ये कम है तो ये भाईशाब हमारा अधीक कोन है बेसे के लिए हम पढ़ते क्यों है पचानने के लिए ठीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अधीक कोन ये रहा ठीक है और इसके बाद और जरा सा एक्जामपल यहाँ पर और ले लिजिए यहाँ पर आप सब देख पा रहा है यहाँ पर मेरा सिधे सिधे कितना था 90 था अब धिर धिर बढ़ेगा तो यहाँ भी बढ़ेगा तो यहाँ पर यह मान लेते हमारा 170 डिगरी का कौन यहाँ पर बन रहा है अब बतलाएं यह हमारा कौन सा कौन है अधिक कोन है या नहीं है भाई सहाब ये हमारा अधिक कोन है इसलिए क्योंकि ये 170 डिगरी का कोन बना रहा है और ये 90 से कितना है ज्यादा है लेकिन 180 डिगरी से कम है जी हाँ ये 180 डिगरी से कम है तो आसा करता हूँ कि आपको आगय होगा तो परिवासा देखकर आप आसानी से समझ सकते हैं ठीक है और मैंने आपको बता रखा है अभी अभी तो guys अगर आपको समझ में नहीं आया हो तो भाई साहब अब हम कुछ कर नहीं सकते हैं ठीक है तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ अगर आपको समझ आ गया हो तो भाई साब लाइक कर देना एंड सबस्क्राइब तो बनता है ठेक है